हेलो स्टूडेंट्स, आज हम मुगल काल में मनसबदारी व्यवस्था के बारे में अध्ययन करेंगे। मनसबदारी व्यवस्था को मुगल काल में सर्वप्रथम अकबर ने लागू किया। यह एक प्रशासनिक व्यवस्था थी जिसको पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में पहली बार अकबर ने अपने प्रशासन में लागू किया। इसके बारे में हम विस्तृत अध्ययन करते हैं। मनसब शब्द का अरबी भाषा में अर्थ होता है पद या श्रेणी। अतः मनसबदार का अर्थ है पद धारण करने वाला अधिकारी। मनसबदारी व्यवस्था अकबर के समय से मुगल सैनिक व्यवस्था व नागरिक प्रशासन का मूल आधार बन गई। यह मंगोलों की दशमलव पद्धति पर आधारित थी। सर्वप्रथम वैश्विक दृष्टि से अगर देखें तो चंगेज खान ने इस व्यवस्था को अपने प्रशासन में लागू किया था। अकबर के समय राजपत्रित अधिकारियों की छियासठ श्रेणियों में बांटा, परंतु वास्तव में तैंतीस श्रेणी ही थी। अबुल फजल ने भी तैंतीस श्रेणियों का ही उल्लेख किया। प्रसिद्ध इतिहासकार इरविन के अनुसार मनसबदारी व्यवस्था पर शोध करके कहा है कि मनसब से अधिकारियों की श्रेणी, वेतन व दरबार में अन्य अधिकारियों को की तुलना में उनकी स्थिति का पता चलता है। अर्थात मनसब से यह पता चलता है किसी भी मनसबदार का या फिर उसके दरबार में नियुक्त की व्यक्ति का कि उसकी रैंक क्या है, उसकी दरबार में स्थिति क्या है, उसका पद क्या है, इसके बारे में हमें मनसबदारी से पता चलता है। मनसबदार मीर बख्शी के अधीन होते थे तथा उनका परिचय भी बादशाह से मीर बख्शी के माध्यम से ही होता था। आरंभ में पाँच हजार से अधिक के मनसब राजकुमारों के लिए होते थे। बाद में अकबर ने राजा मानसिंह व मिर्जा अजीज कोका को सात हजार की मनसब भी दिए। अकबर के शासन के अंतिम दौर में पाँच सौ जात तथा उसके ऊपर की श्रेणी वाले अमीर वर्ग पर राजपूत एवं अन्य हिंदू से प्रभुत्व जमाया था।
सबसे छोटा मनसब दस का व सबसे बड़ा मनसब दस हजार का होता था। अकबर ने जहांगीर को बारह हजार का मनसब भी दिया था। जहांगीर शाहजहां के काल में शाहजादों को चालीस हजार तक के मनसब दिए जाने लगे। मनसबदारों की तीन श्रेणियाँ होती थी, जिसमें पहला मनसबदार कहलाता था, जिसको 10 से 500 जात के बीच दिया, पद दिया जाता था। दूसरा अमीर कहलाता था, जो कि 500 जात से अधिक किंतु 2500 से कम जात का होता था। तीसरा अमीर उल उमरा कहलाता था, जिसके पास 2500 से अधिक जात होते थे। अकबर ने जब ये मनसबदारी व्यवस्था प्रारंभ की तो जिस मनसबदार को जो मनसब दिया जाता था उसके अनुरूप वह उतने घोड़े या संसाधन नहीं रखता था। तो इस मनसबदारी व्यवस्था में अकबर के काल में ही कुछ मात्रा में भ्रष्टाचार लागू हो गया था। तो उसको दूर करने के लिए इस मनसबदारी व्यवस्था में एक नई व्यवस्था और लागू की पंद्रह सौ पचानवे ईस्वी में, जात और सवार। पहले किसी भी मनसबदार को उसके दिए गए मनसब के आधार पर पुकारा जाता था, जैसे कि 500 का मनसबदार, 700 का मनसबदार, 1500 का मनसबदार, 3000 का मनसबदार, 5000 का मनसबदार। लेकिन अब किसी भी मनसबदार को उसके जात और सवार के आधार पर उसकी पद स्थिति के बारे में पता लगाया जाता था, जैसे कि 5000 जात और 5000 सवार का मनसबदार, जैसे कि 5000 जात 3000 सवार का मनसबदार। मनसबदारों को नगद व जागीर दोनों रूप में वेतन मिलता था। जागीर से उसे केवल राजस्व प्राप्ति का अधिकार था, प्रशासनिक अधिकार नहीं था। अकबर ने शासन के अंतिम दिनों में पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी में जात व सवार नामक द्वैत मनसब प्रणाली शुरू की, जिसमें इन तीनों श्रेणियों के मनसबदारों को जात एवं सवार के आधार पर तीन और श्रेणियों में विभाजित कर दिया गया।
जात मनसबदार के पद को सूचित करता था कि दरबार में उसका पद क्या था। इसके बारे में तो हमें पता चलता था कि उसका जात क्या है। तो जात के आधार पर किसी भी मनसबदार के दरबार में उसके पद के बारे में पता लगाया जा सकता था। जबकि सवार उसके द्वारा रखे जाने वाले सैनिकों की वास्तविक संख्या को सूचित करता था। मनसबदार का वेतन सवार के अनुसार निश्चित किया जाता था। तो मनसबदार उसमें दो और पद जोड़ दिए, जात और सवार। जात से उस मनसबदार के पद के बारे में पता चलता था और सवार से उस मनसबदार के द्वारा रखे जाने वाले सैनिक और उनको दिया जाने वाला वेतन के बारे में हमें अवलोकन होता था। सवार वस्तुतः सैनिक पद को दर्शाता था। सवार पद से ही सैनिक व नागरिक, सैनिक या राजस्व मनसबदार के बीच अंतर स्पष्ट होता था, क्योंकि दरबार में नियुक्त प्रत्येक व्यक्ति मनसबदार कहलाता था। ये दो तरह के होते थे, सैनिक और असैनिक। सैनिक जो उसकी स्थिति के बारे में सवार से पता चलता था। अगर किसी मनसबदार के पास सवार है तो वह सैनिक है, अर्थात उसके पास सैनिक है। अगर कोई मनसबदार राजस्व से संबंधित कार्य करता था तो उसको सवार नहीं दिए जाते थे या सवार पद उसको नहीं दिया जाता था, केवल जात ही दिया जाता था। जिस मनसबदार के जात व सवार की संख्या समान होती थी वह प्रथम श्रेणी का मनसबदार कहलाता था। जैसे कि पाँच हजार जात व पाँच हजार सवार का मनसबदार, तो उसको प्रथम श्रेणी का मनसबदार कहा जाता था। जबकि जिस मनसबदार के सवार पद की संख्या जात से कम किंतु आधे से अधिक होती थी वह द्वितीय श्रेणी का मनसबदार कहलाता था। जैसे कि जात हो गया पाँच हजार, सवार मतलब पाँच हजार के आधे से अधिक, अर्थात जैसे मान लो तीन हजार या चार हजार, तो द्वितीय श्रेणी का मनसबदार कौन सा होता था? जैसे कि पाँच हजार जात और तीन हजार सवार वाला। जिसकी सवार पद की संख्या जात के आधे से कम होती थी वह तृतीय श्रेणी का मनसबदार होता था। जैसे कि पाँच हजार जात और दो हजार सवार, अर्थात ढाई हजार से नीचे जिसका सवार हो वह तृतीय श्रेणी का मनसबदार कहलाता था।
सवार के पद के आधार पर साम्राज्य की वास्तविक सैनिकों की संख्या को गिना जा सकता था। अकबर ने पंद्रह ईस्वी में घोड़े दागने की प्रथा व हुलिया अर्थात चेहरा नोट करने की प्रथा भी शुरू की। अकबर ने दाग प्रथा को नया रूप दिया। उसके समय में घोड़ों पर दो दाग लगाने शुरू हो गए, एक शाही दाग और दूसरा मनसबदार का दाग, जिसके पास वह घोड़ा रहता था या जिसके सैनिक के पास वह घोड़ा रहता था, उस मनसबदार का दाग। तो दो तरह के घोड़े पर दाग लगाए जाने लगे अकबर के शासनकाल में, एक शाही दाग और दूसरा जिस मनसब के दार, मनसबदार के पास से या जिस मनसबदार के सैनिक के पास वो घोड़ा रहता था, उस मनसबदार का दाग। जिस जागीर से राजस्व वसूली कुल जमा की पचास प्रतिशत होती थी, उसे शीश महाजागीर कहा जाता था तथा जिससे एक चौथाई होती थी उसे शिमाही जागीर कहा जाता था। जहांगीर ने मनसबदारी प्रणाली में दो अस्पा और सिंह अस्पा प्रथा चलाई, जिससे जात व सवार पद बढ़ाए बिना ही घुड़सवार सैनिकों की संख्या दुगनी या तिगुनी हो जाती थी, क्योंकि दो अस्पा में मनसबदार को सवार पद के दुगने घोड़े व सिंह अस्पा में तिगुने घोड़े रखने पड़ते थे। तो जहांगीर के शासनकाल में मनसबदारी व्यवस्था में एक नया परिवर्तन किया, जिसको सिंह अस्पा या दुह अस्पा के नाम से जाना जाता है। अर्थात किसी भी मनसबदार के पद को बढ़ाए बिना उनके सैनिकों की संख्या में वृद्धि करना। यदि किसी मनसबदार के सैनिकों की संख्या में दो गुना वृद्धि की तो उस मनसबदार को दो है अस्पा मनसबदार कहा जाता था। यदि किसी मनसबदार के सवार के पद में अर्थात सैनिकों की संख्या में तीन गुना वृद्धि कर दी तो उसको सिंह अस्पा मनसबदार कहा जाने लगा। मनसब आनुवंशिक होते थे, सॉरी मनसब आनुवंशिक नहीं होते थे। मनसबदार की मृत्यु या पद से हटाने पर वे स्वतः ही समाप्त हो जाते थे।
जहांगीर के बाद शाहजहां के शासनकाल में मनसबदार के सवार पद में निर्दिष्ट सैनिकों के अनुपात में वास्तविक सैनिकों की संख्या काफ़ी कम कर दी गई, लेकिन शाहजहां ने प्रत्येक मनसबदार को अपने सवार पद के अनुसार निश्चित घुड़सवार सैनिकों का रख रखाव अनिवार्य कर दिया। अगर मनसबदार अपनी जागीर के प्रांत में नियुक्त होता था तो उसे सवार पद की निर्धारित संख्या के एक तिहाई घुड़सवार रखने होते थे। इसमें यह कहा गया, जहांगीर के सॉरी शाहजहां के शासनकाल में मनसबदारी प्रथा में थोड़ा सा परिवर्तन और किया गया। इसमें यह व्यवस्था की गई, यदि किसी मनसबदार को उसी की जागीर दी जाती थी, जैसे कि आमेर में कछुआओं का शासन था, अकबर के शासन में काल में भगवान दास, उसके बाद बाद मान सिंह शासन कर रहा था। तो यदि हम मान सिंह को लेकर देखें, शाहजहां के शासनकाल में फिर यदि किसी किसी मनसबदार को उसी का राज्य जागीर के रूप में दिया जाता था तो उसके द्वारा जो सैनिक रखे जाते थे सवार पद के अनुसार उनकी संख्या जो सवार पद उसको दिया जाता था उसका एक तिहाई रखना पड़ता था। अगर अन्य प्रांत में नियुक्त होता था, जैसे कि कछुआ आमेर पर शासन करते थे, यदि आमेर के राजा को आमेर की जागीर न देकर काबुल की जागीर दी गई या किसी अन्य दूसरे राज्य की जागीर दी गई तो उसके सवार पद के एक बटा चौथाई भाग सैनिक रखने पड़ते थे। यदि किसी मनसबदार को बल्ख व बदख्शां में जागीर दी गई तो सवार पद के कुल संख्या का एक बटा पाँच भाग घुड़सवार के रूप में रखना पड़ता था। शाहजहां के शासनकाल के अंतिम वर्षों में हासिल हासिल का मतलब वास्तविक लगान वसूली, जो किसानों से लगान वसूल किया जाता था उसका वास्तविक क्या कहलाता था? हासिल। तथा जमा, निर्धारित लगान। लगान वसूल करने से पहले एक अनुमान लगाया जाता था कि इतने लगान हमें प्राप्त होगी, उसको कहा जाता था जमा। में अंतर बढ़ गया, हासिल जमा की तुलना में काफ़ी कम हो गई। इस अंतर को कम करने के लिए शाहजहां ने मासिक अनुपात के आधार पर जागीरों की व्यवस्था की गई। इसे महाना जागीर व्यवस्था भी कहा जाता है।
अब हम मनसबदारी व्यवस्था को औरंगज़ेब के शासनकाल में देखते हैं। औरंगज़ेब ने स्वार पद में मशरूत का एक नया पद जोड़ दिया। जो मनसबदारी व्यवस्था में जात और स्वार थे तो स्वार में एक नया पद जोड़ दिया जिसको कहा जाता था मशरूत। नया पद परिस्थितियों के अनुसार तब दिया जाता था जब मनसबदार को फौजदार या किलेदार का कोई पद दिया जाता था। इसमें मनसबदार की स्वार रैंक में वृद्धि कर दी जाती थी, जिससे वह अधिक घुड़सवार रख सकता था। यह अस्थायी वृद्धि मशरूत कहलाती थी। तो मशरूत की व्यवस्था औरंगज़ेब के शासनकाल में मनसबदारी व्यवस्था में लागू की गई। मनसब आनुवंशिक नहीं होते थे। मनसबदार की मृत्यु या पद से हटाने पर यह स्वतः समाप्त हो जाते थे। औरंगज़ेब के समय मनसबदारों की संख्या में भारी वृद्धि हुई, जिसके फलस्वरूप उन्हें देने के लिए जागीर नहीं बची। इसे बेजागीरी या जागीरदारी संकट के नाम से जाना जाता है। जागीर संकट ने भी मुगल साम्राज्य के पतन में काफ़ी योगदान दिया। धन्यवाद।